अस्सलाम कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम रमज़ान सीरीज़ की थर्ड रेसिपी बनाने जा रहे हैं, जो कि है Aloo Matar Gosht। Aloo Matar Gosht बहुत ही आसान रेसिपी है। आप इसे मोस्टली लोग सहरी में भी यूज़ करते हैं और अफ्तार में भी बना लेते हैं। मटर गोश्त बनाने के लिए हमें चाहिए मटन सेवन फिफ्टी ग्राम, प्याज एक कप, आप इसे कटिंग कर लें, टमाटर एक अदद, ज़ीरा हाफ़ टी स्पून, दालचीनी चार अदद, काली मिर्च दस से पंद्रह अदद, अदरक लहसुन का पेस्ट एक एक चम खाने का चम्मच ले लें आप, हरी मिर्चों का पेस्ट एक खाने का चम्मच, नमक एक चाय का चम्मच, हल्दी एक चाय का चम्मच, सुर्ख मिर्च एक खाने का चम्मच, धनिया पाउडर एक चाय का चम्मच, मटर टू फिफ्टी ग्राम, आलू दरमियाने साइज़ के तीन अदद ले लें। एक हंडिया में आप गोश्त डालें, इसमें आप दो गिलास पानी डाल लें और साथ ही इसमें आप सब मसाला जात डाल लें, जैसे कि नमक, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, ये सब अच्छा आप डाल लें और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। और साथ ही इसमें प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट और टमाटर को छोटे क्यूब्स में कटिंग करके डाल दें। सब अज्जा डाल के आप इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें और हाई फ्लेम पे इसको बॉयल आने दें। जैसे ही बॉयल आ जाए तो आप इसकी फ्लेम लो कर दें। स्लो फ्लेम पे इसको इतनी देर पकाएँ कि गोश्त अच्छी तरह से गल जाए। जैसे यहाँ गोश्त अच्छी तरह से गल चुका है, अब इसमें मैं ऑयल डाल दूँगी वन बाई फोर कप और इसको अच्छी तरह से मिक्स करके दस मिनट के लिए मज़ीद भूनूंगी। जब तक ये गोश्त भुन जाए तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर दें। दस मिनट भुनने के बाद आप इसमें आलू और मटर डाल के इसको मिक्स करें। मज़ीद पाँच मिनट के लिए इसको पकाएं। पाँच मिनट अच्छी तरह से भूनने के बाद आप इसमें दो गिलास पानी डाल के इसको मिक्स करें और पाँच मिनट के लिए तेज़ आंच पे इसको पकाएं। जब भी बॉयल होना स्टार्ट हो जाए, लो फ्लेम पे इतनी देर पकाएं कि अच्छी तरह से पक जाए, आलू और मटर गल जाए। यहाँ देखें अच्छी तरह आलू और गोश्त पक चुका है, ऑयल ऊपर आ चुका हुआ है। अब मैं इसको डिश आउट कर लेती हूँ। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।